नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि हिमाचल प्रदेश की जो है दो नाबालिग लड़कियां लापता, तो कहाँ की न्यूज़ है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि शिमला से सुंदरनगर गई दो लड़कियां जो है लापता। तो हिमाचल प्रदेश के शिमला से न्यूज़ है कि शिमला शिमला से जो है सुंदरनगर के लिए बस में गई दो नाबालिग लड़कियों के लापता होने का मामला सामने आया है। लड़कियों के परिजनों ने इनके अपहरण की आशंका जताई है। परिजनों ने मामले की शिकायत पुलिस के पास दर्ज करवाई है। वहीं पुलिस ने लड़कियों के परिजनों की शिकायत के आधार पर केस दर्ज कर मामले की आगामी कार्रवाई जो है शुरू कर दी है। लापता हुई नाबालिग दो नाबालिग लड़कियों में से एक आर्मी अफसर तो दूसरी प्रदेश सचिवालय में कार्यरत अधिकारी की बेटी बताई जा रही है। वहीं लापता हुई दो नाबालिग लड़कियों की तलाश के लिए पुलिस की टीमें टीमें जो है रवाना हो गई हैं। जानकारी के अनुसार पुलिस थाना छोटा शिमला एक महिला ने पुलिस को दी शिकायत, बताया कि उनकी 16 साल की बेटी और 15 साल की भांजी 11 फरवरी को सुबह के समय शिमला से सुंदरनगर के लिए बस में रवाना हुई थी, लेकिन दोनों सुंदरनगर जो है नहीं पहुंची है। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है, वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma और HP Notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।